अभी सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Ishwar TV को और देखिए वीडियोस सबसे पहले।
भक्त का सबसे बड़ा दर्शन है जिसके अंदर भक्ति हो, और भक्ति हो परमात्मा के प्रति, वो भक्त है। लेकिन इस भक्ति का जो दर्शन है वो भक्त भक्त होता है जो परमात्मा के चिंतन में तो है, लेकिन उसके पास ईश्वर का ज्ञान भी हो, जिसके जीवन में वैराग्य भी हो। अब मान लीजिए आपका, आप ईश्वर से तो प्रेम करते हैं, लेकिन ईश्वर की रचाई हुई सृष्टि से प्रेम नहीं करते, या लोगों से प्रेम नहीं करते, या आपके अंदर लोगों के प्रति द्वेष है, दुर्भावना है, आप भगत नहीं है। इस बात को समझना तो पड़ेगा। भक्ति का सबसे बड़ा दर्शन ही समर्पण है। अगर आपके अंदर समर्पण नहीं है तो भक्ति नहीं है। किसके प्रति? ईश्वर के प्रति। और अगर ईश्वर के प्रति समर्पण है तो सबके प्रति होगा, लेकिन वो दोनों समर्पणों में एक अंतर होगा। ईश्वर के प्रति समर्पण प्रेम वाला होगा, बाकी सबके प्रति व्यवहार वाला होगा, क्योंकि सबके प्रति प्रेम वाला समर्पण कर दोगे तो नहीं काम बनेगा। तो अब इसको और करीब लाके देखें कि ईश्वर के चिंतन की बात करें, जो भगवान के प्रीत में खो जाए वो भक्त है, जो भगवान के दर्शन में खो जाए वो भक्त है, जो भगवान के लिए रो जाए वो भक्त है। भक्ति करना ईश्वर प्राप्ति का एक सरल साधन है, लेकिन भक्ति के जो गुण हैं उन गुणों में पहली चीज जो भक्त के गुण हैं जिन्हें हमें बताया गया है, पहला, भक्त के पास अपना गुरु जरूर होना चाहिए, आध्यात्मिक गुरु, जिसको आप और हम गुरु नाम या गुरु दीक्षा कहते हैं। पहला दर्शन ये है। दूसरा दर्शन, उन गुरु के माध्यम से ईश्वर की चर्चा को जानने का हमेशा प्रयास करना चाहिए, अर्थात ईश्वर को जानने का प्रयास करना चाहिए। तीसरा दर्शन जो उसमें है वो ये है कि आपको जो भगवान के बारे में आपके गुरुजी बता रहे हैं उस पर पूर्ण श्रद्धा और विश्वास के साथ अमल करना चाहिए, संतोषी रहना चाहिए, जीवन को पूरी तरीके से ईश्वर को साक्षी मान के जीना चाहिए। आपके अंदर प्रेम, करुणा, वात्सल्य होना चाहिए। क्रोध, वैमनस्य आदि की जगह आपके अंदर नहीं होनी चाहिए और समस्त जीवों के प्रति आपके अंदर समभाव होना चाहिए। ये भक्ति का दर्शन है।
और जो व्यक्ति इस कार्य से चलता है परमात्मा उसके निकट होता है। लेकिन प्रथम भगति संतन कर संगा, भक्ति के जो आप कर, चर्चा कर रहे हैं, क्योंकि भगवान राम ने, देखो बार बार घूम के बात आती है, आप लोग देखते होंगे मैं लगभग रोज ये चर्चा जरूर करता हूं। जब भगवान राम ने शबरी को बता ही दिया कि भक्ति क्या है, जैसे आपने पूछा भक्ति को विस्तार से बताइए, तो मैं आपसे एट लास्ट यही कहूंगा, नवधा भक्ति का आश्रय लीजिए भैया। तो प्रथम भगति संतन कर संगा, दूजी रति मम कथा प्रसंगा।